फ्रेंड्स, आज मैं आपको झबले की कटिंग जो है कैसे करते हैं, जैसे छोटे बच्चों के लिए हम झबला और छोटी पैंट जो है वो बनाते हैं तो वो कैसे बनाते हैं ये आज इस वीडियो में देखने वाले हैं। क्योंकि जब हम बेसिक सीखते हैं, सीखने के बाद हम जैसे छोटे बच्चों का जो टॉप होता है या झबला होता है, छोटी पैंट होती है, वो सीखेंगे तो उसके बाद आपको अगले जो वीडियोस हैं, यानी कि ड्रेस के वीडियो या कटिंग के वीडियोस आप जल्दी से जल्दी सीख जाओगे। जैसे वीडियो देख के भी आप अच्छे से सीख जाओगे। तो यहाँ पे मैंने ये कपड़ा लिया है। अब ये देखिए, यहाँ पे हमारा ये आधा मीटर कपड़ा है, आधा मीटर से थोड़ा कम है। तो अब देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे मैं आपको सिखा बताती हूँ कि हमें क्या करना है। जैसे पहले हम बैक साइड कट करेंगे, उसके बाद हमें फ्रंट साइड कट करनी है। इससे क्या हो जाएगा, आपको पता भी चल जाएगा और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि फ्रंट साइड कैसे कट करनी है और बैक साइड कैसे कट करनी है। आप चाहे तो इसे साथ में भी कट कर सकते हो, लेकिन आप नए सीख सिलाई का काम सीख रहे हो तो इसीलिए मैं अलग अलग करके भी दिखाती हूँ ताकि आपको जल्दी से समझ में आ जाए। अब देखिए यहाँ पे हमें फ्रंट साइड के लिए इस तरह से कपड़े को, हाफ कपड़े को यहाँ पे कट करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने एक साइड यानी कि ये जो कपड़ा है इस तरह से हमने दो पार्ट किए हैं। अभी ये जो है ये हमने इस तरह से डबल किया है, कपड़े को इस तरह से डबल करना है और इस तरह से रखना है। अब देखिए यहाँ पे ये आएगी हमारी लंबाई और ये आएगी हमारी चौड़ाई। तो अब देखते हैं, पहले हम लंबाई नापते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको लंबाई अपने हिसाब से रखनी है, जैसे जितने अपना छोटा बेबी के नाप का आप बना रहे हो उसकी लंबाई लेनी है। तो शोल्डर से कमर के थोड़ा सा नीचे हमें इसकी लंबाई नापनी है। तो अब देखिए यहाँ पे हम इसकी लंबाई रखते हैं पंद्रह इंच। यहाँ पे हम पंद्रह इंच इसकी लंबाई रखेंगे और इसमें आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है, यानी कि साढ़े सोलह इंच हम एक्स्ट्रा कपड़ा डेढ़ इंच हम एक्स्ट्रा लेते हैं, यानी कि साढ़े सोलह इंच पे भी एक मार्किंग करेंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने ये दोनों मार्किंग किया है। यहाँ पे हमारी ये तैयार लंबाई आएगी और यह ये जो है यहाँ पे हमारा ये हल्का सा कट हो जाएगा। अब देखिए इस तरह से आप, अब देखिए यहाँ पे हमें इस तरह से सीधा करेंगे और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है नीचे के साइड में इसे हमें कट करना है। अभी चेस्ट का नाप जो है, अब देखिए चेस्ट का नाप जो है वो अपने हिसाब से आपको रखना है। अपने बेबी का जो टॉप है टॉप के ऊपर ले सकते हैं, नहीं तो आप चेस्ट के ऊपर भी ये नाप जो है वो ले सकते हैं। तो पहले हमें क्या करना है, यहाँ तो पहले हमें गले का नाप लेना है। तो गले का नाप लेंगे हम डेढ़ इंच पे।
छोटे बच्चे का है इसीलिए हम डेढ़ इंच पे नाप लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारा शोल्डर जो है, शोल्डर है हमारा नौ इंच, उसका हाफ करते हम साढ़े चार इंच। यहाँ पे हमें साढ़े चार इंच पे इसका मार्किंग करना है। डेढ़ इंच पे हमने गले की चौड़ाई ली है और यहाँ इसके आगे यहाँ पे हमने साढ़े चार इंच पे एक मार्किंग किया है जो हमारा शोल्डर आएगा। उसके बाद साढ़े चार इंच पे ही आपको आर्मोल लेना है। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक साढ़े चार इंच लिया तो यहाँ पे भी कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो इसीलिए आपको क्या करना है, यहाँ पे भी साढ़े चार इंच पे मार्किंग करनी है। इससे क्या हो जाएगा, एकदम सेम आपका ऊपर का जो पार्ट है उतना ही आपका नीचे भी आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे आपको इस तरह से ये मार्किंग करनी है। मार्किंग करने के बाद यहाँ पे आपको चेस्ट का नाप लेना है। अभी चेस्ट का नाप कितना लेना है तो वो आपके हिसाब से आपको रखना है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगी, छः इंच पे चेस्ट का वन फोर्थ है छः इंच। अभी उसके आगे आपको एक इंच डेढ़ इंच जितना आपका कपड़े के हिसाब से आप मार्जिन ले सकते हैं। तो यहाँ पे चेस्ट का वन फोर्थ है हमारा छः इंच। अब देखिए यहाँ पे आपको इस तरह से एक सीधी लाइन लगानी है। अभी यहाँ पे ये हुआ हमारा आर्मोल और यहाँ पे हमारा ये गला। अभी गला जो है वो लेंगे हम साढ़े तीन इंच पे। आप कम भी रख सकते हो, यहाँ पे आप डेढ़ इंच भी रख सकते हो। जैसे बैक साइड का गला जो है वो आप छोटा बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप डेढ़ इंच का भी गला बना सकते हो या दो इंच का भी बना सकते हो। जैसे दो इंच का आएगा तो इस तरह से आएगा, ये देखिए, और यहाँ पे आपको राउंड शेप देना है। इस तरह से भी बना सकते हो, नहीं तो यहाँ पे आपको इसे मार्किंग करनी है साढ़े तीन इंच पे। तो आपको क्या करना है, जैसे पहले मैं आपको छोटा गला बनाना सिखाऊंगी। ये आपके ऊपर डिपेंड है, आपको छोटा चाहिए या बड़ा चाहिए। तो ये देखिए यहाँ पे आपको हल्की सी गोलाई देनी है, यानी कि राउंड शेप देना है। आप चाहे तो इसको बढ़ाना चाहते हैं तो इस तरीके से भी बढ़ा सकते हो। इसे भी आपको इसी तरह से लेना है, इसमें कुछ कम ज़्यादा नहीं करना है। अब ये जो आर्मोल है, आर्मोल को आपको क्या करना है, एक इंच पे मार्किंग रखनी है। अभी ये छोटे बच्चे का है तो हमें क्या करना है, ये एक ही गोलाई हमें देनी है। आप एक इंच या डेढ़ इंच पे भी दे सकते हो। अब देखिए इस तरह से आपको ये गोलाई देनी है। अभी यहाँ पे आपको सीधा लेना है। आप चाहे तो सीधी लाइन भी लगा सकते हो, नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ से यहाँ तक आपको सात छः इंच पे एक मार्किंग करनी है। छः इंच पे मार्किंग करने के बाद यहाँ पे हम कमर का नाप लेते हैं। जैसे यहाँ पे हमने चेस्ट का नाप लिया था, छः इंच हमने चेस्ट का नाप लिया था और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया था। तो यहाँ पे हमें कमर का नाप लेना है। तो कमर का नाप लेंगे हम पाँच इंच पे, पाँच या साढ़े पाँच, ढीला चाहिए तो आप साढ़े पाँच इंच पे भी रख सकते हो। और इसके आगे आपको डेढ़ इंच लेना है। तो यहाँ पे और घेरा जो है वो अपने हिसाब से आप रख सकते हो, जितना आपको घेरा पसंद होगा उतना आपको घेरा रखना है। आप ज़्यादा बढ़ाना चाहते हो, ज़्यादा बहुत ज़्यादा भी नहीं बढ़ाना है, लेकिन इसके हिसाब से आप एक इंच ज़्यादा ले सकते हो। अब देखिए यहाँ पे हम घेरे का भी मार्किंग कर लेते हैं। साढ़े छः इंच पे घेरा थोड़ा बढ़ाते हैं, साढ़े छः इंच पे लेते हैं और यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा मार्जिन डेढ़ इंच रखना है। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, इस तरीके से एक सीधी लाइन लगाते हैं और यहाँ पे आपको इस तरह से एक लाइन लगानी है। उसके बाद यहाँ पे जो चेस्ट का नाप है और यहाँ कमर का, तो चेस्ट कमर तक आपको ज्वाइन करनी है और यहाँ आपको घेरे तक ज्वाइन करना है। अब आपको इसकी कटिंग करनी है। अभी ये हमारी बैक साइड है, तो पहले हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। यहाँ पे हमें इसको कट करना है। जो हमारा सीधे हम सीधा करने के लिए हमने जो कपड़ा मार्किंग किया था इसी तरह से। अब यहाँ पे हमें ये लाइन पे हमारी फिटिंग की सिलाई आएगी, इस लाइन पे आपको कट करना है। ये जो आर्मोल है, आर्मोल की गोलाई भी आपको इसी तरह से देनी है। अभी बैक साइड का गला आपको छोटा बनाना चाहते हैं तो आपको इस तरह से कट करना है। अब इसमें बड़ा बनाना चाहते हो तो यहाँ पे आपको इसकी कटिंग करनी है। अभी यहाँ तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये हमने बैक साइड कट की है। अभी हमें फ्रंट साइड कट करनी है। अभी फ्रंट साइड को कैसे करते हैं ये देखिए, फ्रंट साइड को भी हमें कपड़े को डबल रखना है। डबल रखने के बाद इस तरह से बंद बाजू जो है वो अपने साइड में रखनी है और ये जो पार्ट है बिल्कुल इसके ऊपर आपको इस तरह से रखना है। ये देखिए, इसमें कुछ बढ़ाना नहीं है और इस तरह से आपको रखना है। अब ये रखने के बाद आपको क्या करना है, अच्छे से रखने के बाद आपको क्या करना है, ये मार्किंग जो है वो करना है।
और यहाँ पे इस तरह से ये मार्किंग कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमने आर्मोल की मार्किंग की और इस तरह से साइड की फिटिंग की मार्किंग की। अभी यहाँ पे आपको गले की मार्किंग करनी है। अब बैक साइड जो है उसे हम अलग करेंगे। अभी यहाँ पे आपको फ्रंट साइड का गला लेना है। अभी फ्रंट साइड का गला कैसे लेते हैं, ये देखिए, ये जो डेढ़ इंच हमने चौड़ाई ली है उतनी आपको रखनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको, आप चाहे तो वी शेप का भी गला दे सकते हो या राउंड शेप का भी बना सकते हो। तो साढ़े तीन इंच पे हम गले की लंबाई लेते हैं। अभी यहाँ पे आपको साढ़े तीन इंच पे मार्किंग करनी है। ये देखिए यहाँ पे आप साढ़े तीन इंच पे मार्किंग की है। आप चाहे तो इसे वी शेप में देना चाहते हैं तो इसे आपको इस तरह से कट करना है, और आपको राउंड शेप में देना चाहते हैं तो आपको इस तरह से ये गोलाई देनी है। तो यहाँ पे हम राउंड शेप में ही कट करेंगे। और ये जो गोलाई है हमारी, ये जो आर्मोल की गोलाई है वो ऐसे ही रखेंगे, क्योंकि ये छोटे बच्चे का है तो इसीलिए हमें डबल आर्मोल का शेप नहीं देना है। ये देखिए इस तरह से, और यहाँ पे आपको इस तरह से कट करना है। जो हमने ये जो आर्मोल का निशान है बिल्कुल उसी के ऊपर आपको इसकी कटिंग करनी है। यहाँ पे जो एक्स्ट्रा है उसे भी हम कट कर लेते हैं। ये देखिए अभी ये हुई हमारी फ्रंट साइड। ये देखिए यहाँ पे ये हमारी आती है फ्रंट साइड, और उसके ऊपर ये देखिए यहाँ पे ये आती है हमारी बैक साइड। ये देखिए इस तरह से आपको एकदम परफेक्ट रखना है। और यहाँ पे आपको ये निशान लगाना है, जो फिटिंग के सिलाई का जो निशान आता है हमारा, इस तरह से लगाना है। अब देखिए ये जो निशान है यहाँ पे मार्किंग आता है, ये जो है यहाँ पे, और ये यहाँ पे, और ये यहाँ पे। तो अब देखिए यहाँ पे हमारा ये जो निशान है ये इस तरीके से आएगा, और बिल्कुल यहाँ पे आपको इस तरह से लेके इसके ऊपर रखना है।
और इसका मार्किंग जो है इस तरह से हमें निशान को लगाना है। ये देखिए, यहाँ पे हमारे जो निशान है इसको हमें डार्क करना है। अब देखिए, यहाँ पे तो मैंने आपको ये झबले की कटिंग जो है इस तरीके से मैंने आपको कटिंग करके दिखाई है। ये हमारी फ्रंट साइड है और ये हमारी बैक साइड है। इस तरह से रखते हैं। अब देखिए, यहाँ पे तो हमने ये कटिंग की, लेकिन हमें आर्मोल के लिए और गले के लिए पट्टियाँ लगानी है। तो इसे पट्टियाँ जैसे मैंने इससे पहले भी क्रॉस पट्टी जो है वो कैसे लगानी है या कैसे कट करनी है और पट्टी कैसे कट करनी है ये भी मैंने आपको सिखाया है। इस तरीके से आप औरब पट्टी को काटना है और इसके ऊपर आपको ज्वाइन करना है। तब इस वीडियो में मैंने आपको कटिंग सिखाई है, अगले वीडियो में मैं इसकी stitching सिखाऊंगी। आप चाहे अलग कलर का भी कपड़ा लगा सकते हो, नहीं तो आप, आपके पास सेम कपड़ा है तो आप सेम कपड़ा भी इस, इसे यूज कर सकते हो। कटिंग करने का तरीका भी बहुत सिंपल है। इस तरीके से आप सिंपल पहले बनाओगे jhabla तो आपको इससे भी ज़्यादा अच्छा फ्रॉक की कटिंग या स्कर्ट की कटिंग भी आपको आ जाएगी। सिर्फ आपको इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी है।